दोस्तों नमस्कार। आज सावन का पहला सोमवार है। आज से सावन का महीना लग गया। सावन यानी कि भगवान शिव की आराधना का पावन और पवित्र महीना। सावन यानी कि भगवान राधा कृष्ण को रिझाने का महीना। सावन यानी कि प्रकृति के अद्भुत नज़ारे का एक महीना। इस सावन के महीने में जो पिछले वर्ष यानी कि 2023 में जब सावन शुरू हुआ था तो हरियाणा के मेवात क्षेत्र पर एक बदनुमा दाग लग गया था। लेकिन आज जब सावन शुरू हुआ और आज सावन का जब पहला सोमवार है तो उस सावन के पहले सोमवार को उसी मेवात की वही ब्रजमंडल शोभा यात्रा और वही मेवात का नलहड़ का महादेव मंदिर और वहाँ पर हुई पूजा आराधना, वहाँ निकली शोभा यात्रा, उसने एक बात फिर से ये साबित कर दी कि देश के अंदर जो हमारी गंगा जमनी तहजीब है, जो हमारा भाईचारा है, उसको समय समय पर आने वाली ये छोटी मोटी घटनाएं डिगा नहीं सकती। इस आज जो यात्रा निकली, आज जो मेवात के अंदर ब्रजमंडल शोभा यात्रा चली, भगवान महादेव पर जलाभिषेक के बाद में तमाम साधु संतों और श्रद्धालुओं ने जब जलाभिषेक किया और उसके बाद जब यात्रा का शुभारंभ हुआ, उस यात्रा पर जिस प्रकार से मेवात के खासकर मुस्लिम समाज के लोगों ने जिस प्रकार उस यात्रा का स्वागत किया, खैर मकदम किया, फूलों की वर्षा की, इसके साथ साथ शीतल पेय और फलों के साथ में उनका जब स्वागत किया, तो उससे एक बात तय हो गई जो मैं आपसे पहले कह रहा था कि मेवात की गंगा जमुनी तहजीब को कोई आसानी से डिगा नहीं सकता। आगे बढ़ने से पहले आपको ज़रूर बता दें कि वर्ष 2023 में 31 जुलाई को सावन का पहला सोमवार था। उस सोमवार को यानी कि सावन के पहले सोमवार पर 2023 में मेवात के अंदर जो ब्रजमंडल शोभा यात्रा निकला करती है, जिसको पहले बजरंग दल प्रायोजित करता था, बजरंग दल प्रायोजित शोभा यात्रा निकली 31 जुलाई को, सावन का पहला सोमवार था। और हिंदू और मुस्लिम दोनों पक्षों से कुछ शोहदे लोग कह सकता हूँ उनको मैं कि जो आपसी सामाजिक भाईचारे को ख़राब करते हैं। उस यात्रा के दौरान बवंडर हो गया और यात्रा के दौरान में उस बवंडर से मेवात की जो गंगा जमनी तहजीब थी उसको बड़ी ठेस लगी। इतना ही नहीं, उस घटनाक्रम के अंदर छः लोग अपनी जान गंवा बैठे। न केवल हरियाणा बल्कि हरियाणा के साथ साथ जितना भी ब्रज का इलाका लगता है, उत्तर प्रदेश और राजस्थान, इसके साथ साथ हरियाणा के कई जिलों तक उस घटना को लेकर के तनाव की स्थिति बनी रही।
वो तो हमारा जो पुलिस और प्रशासन इतना सजग रहता है हमेशा कि पिछले वर्ष जो 2023 में घटना हुई, सरकार ने और पुलिस प्रशासन ने उस पर त्वरित एक्शन लिया और वो घटना पर तुरंत काबू पा लिया गया और उसके बाद धीरे धीरे वो घटना शांत हो गई और पिछले वर्ष सावन के अंतिम सोमवार को वो महादेव का जलाभिषेक हुआ। जब इस वर्ष बात शुरू हुई थी कि भगवान महादेव का जलाभिषेक होगा, शोभा यात्रा निकलेगी, तो उसको ले करके चाहे वो सोशल मीडिया है, चाहे वो प्रिंट मीडिया है और तमाम डिजिटल, इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट सभी मीडिया संस्थान इसको दिखा रहे थे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि मीडिया संस्थान की भी एक जिम्मेदारी बन जाती है कि वो पिछली घटना को भी कहीं इस कदर बड़ा करके ना दिखाएं। हमने कई सोशल मीडिया वेबसाइट्स पर पढ़ा, कई चैनल्स पर देखा भी सही कि उनमें दिखाया जा रहा था कि ये हो गया था, वो हो गया था, यानी कि पिछली यादें ताज़ा करने का प्रयास, जबकि होना ये चाहिए कि अगर कहीं कोई कुत्सित दाग लग गए हों, कहीं कोई ऐसी प्रकार की घटना हो गई हो जिसने कि सामाजिक ताने बाने को कहीं छिन्न भिन्न किया हो, तो उस घटना को भुलाया जाना चाहिए। हमेशा हुआ ये करता है कि जो इबारत लिखी जाती है भविष्य की, वो इतिहास की बुनियाद पर लिखी जाती है, लेकिन अगर कहीं इतिहास की बुनियाद कालिक से भरी हुई हो तो उस कालिक को फिर पोंछ दिया जाना चाहिए। खैर, जो इस बार यात्रा चली, आपको ध्यान होगा हमने भी आपके साथ दो तीन वीडियो शेयर किए थे और हमने आपको बताया था कि मेवात का पुलिस प्रशासन इस बार पूरी तरह से गंभीर है, सक्रिय है। और दूसरी बात ये हुई दोस्तों कि उस शोभा यात्रा को निकालने की जिम्मेदारी जो मेवात के जो सामाजिक संगठन है, साधु संत हैं, उनके जिम्मे डाल दी गई, बजाय उसको कि बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद जिसे किया करता था। विश्व हिंदू परिषद ने खुद से कहा कि ये जो यात्रा है वो वहाँ की लोकल लोग जो है उस यात्रा को चलाएंगे। जो ब्रजमंडल शोभा यात्रा जो निकाली जानी थी, जिसके लिए कि मेवात के लोगों की अलग अलग कमेटियां बनी और उन कमेटियों ने कह दिया कि शोभा यात्रा के अंदर कोई ज़्यादा बाहर के लोग शामिल ना हों। इसके साथ साथ स्पष्ट संदेश दे दिया गया कि यात्रा के अंदर कोई भी व्यक्ति धार्मिक उन्माद की भावना से ना आए। अपने इष्ट की आराधना करना सबका अधिकार है और सबको करनी चाहिए। अपने इष्ट देवता की पूजा करना, उपासना करना, चाहे वो देश के किसी भी कोने में है, कोई भी श्रद्धालु किसी भी कोने में जा सकता है। और इवन भारत के अंदर तो किसी प्रकार के, हमारे देश में तो किसी प्रकार की कोई रोक टोक कहीं है नहीं। लेकिन देखना ये होता है कि कहीं धार्मिक उन्मादता बढ़ाना कहीं ना कहीं भाईचारे को और आपसी वैमनस्य को ख़राब करता है। और इस बात को समझा दोनों समुदायों ने। अगर आप देखें तो आज जो शोभा यात्रा निकली, एक विशाल शोभा यात्रा थी, बहुत बड़ी संख्या में उसके अंदर लोग शामिल किए हुए। जिला प्रशासन ने इतना सख्त एहतियात इंतज़ाम किए हुए थे बधाई के पात्र हैं नूह के डीएम और नूह के पुलिस कप्तान कि जिन्होंने पहले से ही इतने ज़बरदस्त इंतज़ाम कर दिए थे कि किसी भी प्रकार की कोई भी घटना घटित होनी तो दूर की बात है, कोई सोच भी ना ले। यानी कि जो मैं आपको बता रहा था कि इतिहास के पन्नों पर भविष्य की इबारत लिखी जाती है। जो पिछले वर्ष जो कहीं कमजोरी या कमी रह गई थी, जिला पुलिस और प्रशासन ने उसको पहले ही पूरी गंभीरता से देख लिया कि कौन से पेच रह गए थे जिसकी वजह से वो घटना हो गई और आगे भविष्य में कभी ना हो। खैर, आज जब यात्रा शुरू हुई तो यात्रा के अंदर सबसे पहले साधु संत थे। साधु संतों के बाद में श्रद्धालु थे, श्रद्धालुओं के अंदर महिला पुरुष सभी थे। जिला प्रशासन ने एहतियातन वहाँ के बाजार बंद करने का कोई स्पष्ट आदेश नहीं था, अनुरोध था वो भी कि ताकि किसी प्रकार की भी घटना ना घट पाए, किसी प्रकार का ऐसा कुछ ना हो कि जिससे, क्योंकि शरारती तत्व कभी कहीं भी पहुँच सकते हैं। और शरारती तत्वों के बारे में आप ये बात ज़रूर जान लें कि उनका कोई जाति, धर्म, संप्रदाय, उनका इन बातों से कोई लेना देना नहीं होता, उनका केवल एक काम होता है, शरारत करना बस सिर्फ। तो इस सब को देखते हुए प्रशासन भी पूरी तरह से सजग था। और उसके अंदर सबसे बड़ी बात यह दिखाई दी कि जब कल इमाम संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष पहुंचे मेवात के अंदर, वहीं नलहड़ महादेव मंदिर के पास में जो मस्जिद है, और वहां जा करके उन्होंने कहा कि ये मौका है हमारे पास, यानी कि मुस्लिम समाज के पास, कि जो पिछले वर्ष हम पर बदनुमा दाग लग गया था उसको धो दिया जाए। और आज वही हुआ, आज वही हुआ वहाँ पर कि जिस समय वो शोभा यात्रा चल रही थी तो तमाम मुस्लिम समाज के लोगों ने शोभा यात्रा का खैर मकदम किया। शोभा यात्रा में जो लोग शामिल हो रहे थे उनको पुष्पमाला पहनाकर उनका स्वागत किया, उन पर फूलों की वर्षा की। और मैंने कई वीडियोस वहाँ पे, आप भी देख सकते हैं इन वीडियोस में, जिनके अंदर की बच्चे और वहाँ के बड़े लोग, सभी लोग जो शोभा यात्रा में शामिल होने लोग आए हुए थे, उनके लिए जल प्रसाद की, पानी की और खाने की व्यवस्था, उनकी सेवा कर रहे थे। मंदिर के अंदर बहुत बढ़िया भंडारा चल रहा था। और वही मैं दोबारा कहूँगा कि पुलिस के जो व्यवस्था थी, पुलिस प्रशासन की जो व्यवस्था थी, उसका कोई तोड़ नहीं था। और इसके साथ साथ मैंने जो कहा कि बधाई के पात्र हैं मेवात के डीएम, मेवात के डीएसपी, नूह के जो जिला उपायुक्त हैं और नूह के नूह के पुलिस कप्तान हैं। इनके साथ साथ बधाई का पात्र है समूचा प्रशासन और समूची वहाँ की पुलिस व्यवस्था। इसके साथ साथ सबसे अधिक बधाई का पात्र है वहाँ के हिंदू, मुस्लिम और दोनों समाजों, समुदाय, संप्रदायों के वहाँ पर रहने वाले लोग, जिन्होंने कि ये समझ लिया कि जो कोई भी व्यक्ति अगर समाज के अंदर ख़राब करने वाला है तो उस पर खुद नज़र रखें, उसका खुद इलाज करें, खुद उसका इंतज़ाम करें। और इसके साथ साथ आगे बढ़ कर के जिस प्रकार से दोनों समुदायों ने, दोनों संप्रदायों ने इस भव्य शोभा यात्रा को आज संपन्न करवाया, उससे पूरे न केवल देश के अंदर बल्कि समूचे विश्व में, क्योंकि आप ध्यान करें कि जो पिछले वर्ष जो घटना घटी थी उसको लेकर के न केवल भारत का बल्कि इंटरनेशनल मीडिया पर वो बात चली थी, यानी कि न केवल भारत में बल्कि तमाम देशों तक उस बात को पहुंचाया गया। और जिससे कहीं ना कहीं जब ऐसी घटनाएं होती हैं तो फिर देश अपने देश पर बात आती है। और इस वर्ष जो यहाँ पर सब कुछ हुआ उसका एक संदेश चला गया कि भारत की और मेवात की गंगा जमनी तहजीब को इस प्रकार की छोटी-मोटी घटनाएं कभी हिला नहीं सकती। आज की जो शोभा यात्रा निकाली गई वहाँ की शोभा यात्रा के अंदर मैंने आपको पहले ही बताया कि तमाम साधु संत जो उसकी अगवानी कर रहे थे। पहले वो आधा किलोमीटर शोभा यात्रा पैदल चली और उसके बाद उसको वहाँ, क्योंकि बहुत लंबा लगभग 70 किलोमीटर का एरिया है, नल्हड़ का जो महादेव मंदिर है वहाँ से शुरू होती है नूह का, उसके बाद वो यात्रा पहुँचती है पुराना के सिंगार में, उसके बाद पहुँचती है वो फिरोजपुर झिरका, यानी कि तीन, दो महादेव के मंदिर और एक राधा कृष्ण के मंदिर पर जा कर के वो यात्रा संपन्न होती है। इतनी बड़ी यात्रा को पैदल तो वैसे चलाया नहीं जा सकता, तो इस लगभग 70 किलोमीटर की इस यात्रा को जिस प्रकार से आज संपन्न कराया गया, मैं तो एक बार फिर वही बात कहूँगा कि खासकर मेवात की गंगा जमनी तहजीब को, मेवात के आपसी भाईचारे को उसने ये संदेश दे दिया कि इस किसी भी प्रकार के कोई भी आताताई, उपद्रवी, शरारती तत्व डिगा नहीं सकते और छोटी-मोटी घटनाएं अगर कभी हो जाती हैं तो वो उस भाईचारे को विखंडित नहीं कर सकती। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या जिस प्रकार से आज शोभा यात्रा संपन्न हुई, क्या इसी प्रकार से आयोजनों को दोनों समुदाय अगर मिलकर करेंगे तो फिर खासकर वो लोग जो समाज को विघटित करने वाले करना चाहते हैं या समाज को विघटित करने की सोच रखते हैं, उनके मुंह पर तमाचा नहीं होगा। और इसके साथ साथ ही जिस प्रकार से पुलिस प्रशासन अब की बार गंभीर और सक्रिय रहा, अगर इसी प्रकार से व्यवस्था बनाई रखी जाए तो फिर भविष्य में कभी वो घटना जो 2023 में हो गई वो नहीं हो पाएंगी। आप भी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।